Hello everyone, welcome to Quant Study. My name is Abhishek Pandotra और आप सब जानते हैं कि मैं आपको J&K HISTORY पे लेक्चर्स दे रहा हूँ और आज हमारा सेकंड लेक्चर है। प्रीवियस लेक्चर्स में हमने एंशिएंट हिस्ट्री के बारे में पढ़ा था। आज का लेक्चर स्टार्ट करने से पहले मैं चाहूँगा कि जो भी नए स्टूडेंट्स हमारे साथ जुड़े हैं वो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी बेल आइकन को भी प्रेस कर लें, सो दैट जो भी हमारी नई वीडियोस आती हैं आपको डायरेक्ट उसके नोटिफिकेशन आ जाए। और हमें अदर प्लेटफॉर्म्स पर भी फॉलो कर रहे हैं, जैसे कि INSTAGRAM पे, Facebook पे, TELEGRAM पे, जहाँ पे हमारे लाइव क्विजेस क्विजेस होते रहते हैं। उनके लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। इन द लास्ट लेक्चर मैंने आपको एंशिएंट हिस्ट्री के बारे में पढ़ाया था, जिसमें मैंने मौर्यन एम्पायर्स, कुषाण एम्पायर्स और करकोटा डायनेस्टी के बारे में आपको पढ़ाया था। कुछ क्वेश्चंस मैंने प्रीवियस लेक्चर्स में भी आपको बताए थे और कुछ क्वेश्चन मैंने आज भी प्रिपेयर किए हैं। सबसे पहले मैं उन्हीं क्वेश्चन का आपसे टेस्ट लूँगा। टेन क्वेश्चन होंगे जिसमें आप, जिसको आप आंसर करोगे कमेंट बॉक्स में और बताओगे कि आपके टेन में से कितने मार्क्स बने। चलिए स्टार्ट करते हैं। यह क्वेश्चन रिगार्डिंग एंशिएंट, जो लास्ट लेक्चर में हमने एंशिएंट हिस्ट्री के बारे में पढ़ा था उसके रिगार्डिंग ये क्वेश्चन हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, in which century Kalhana wrote the book Raja Tarangini. ये राजा तरंगिणी ने, कल्हाना ने राजा तरंगिणी कौन सी सेंचुरी में लिखी थी? आपको इसका आंसर कमेंट बॉक्स में करना, आपके पास फाइव सेकेंड्स हैं। Do it fast. Next question है, the book Raja Tarangini is written in which language. जो बुक राजा तरंगिणी है उसको किस लैंग्वेज में लिखा गया है? नेक्स्ट क्वेश्चन है, what was the earlier name of KASHMIR. कि KASHMIR का पहला नाम पहले किस नाम से जाना जाता था? The famous city of Srinagar Pandrethan is founded by which Mauryan emperor. किस मौर्यन एम्परर ने इसका फाउंड किया था सिटी को? Which Kushan emperor had ruled KASHMIR. कौन से कुषाण एम्परर ने KASHMIR पे सबसे पहले रूल किया था? उनका नाम बताना आपको कमेंट बॉक्स में। Do it fast. Next question है, where was the third great Buddhist council held. कि जो थर्ड ग्रेट बुद्धिस्ट काउंसिल हुई थी वो कहाँ पे हुई थी? नेक्स्ट है, who founded the Karkota dynasty. Karkota dynasty को किसने फाउंड किया था? Which is the greatest ruler of Karkota dynasty. Karkota dynasty का सबसे बड़ा रूलर कौन था?
Who built the sacred shrine of Kheer Bhawani? Kheer Bhawani की जो सेक्रेड श्राइन है वो किसने बनाई थी? And the last question of previous topic is when did Karkota dynasty ended? कि करकोटा डायनेस्टी कब एंडेड हुई थी? इन सबके आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देने हैं। Do it fast. और इन सबके आंसर मैं आपको वीडियो के एंड में दूंगा, फिर आप उसके साथ मैच कीजिए कि आपके कितने आंसर सही और कितने गलत हैं, और उसके साथ आपने आपको इवेल्युएट कीजिएगा। चलिए आज का टॉपिक स्टार्ट करते हैं। पिछले क्लास में हमने पढ़ा था एंशिएंट हिस्ट्री के बारे में, आज पढ़े हम medieval history of Jammu and Kashmir. Medieval history of Jammu and Kashmir के बारे में पढ़ने से पहले हैं, मैंने लास्ट क्लास में आपको पढ़ाया था कि करकोटा डायनेस्टी के बारे में पढ़ा था हमने लास्ट में। उसके बाद किसने रूल किया था KASHMIR पे, वो थे उत्पला। उसके बाद आई थी उत्पला डायनेस्टी, जिसने एट्थ टू टेंथ सेंचुरी तक यहाँ पे रूल किया था। जो सबसे इंपॉर्टेंट रूलर थे इस डायनेस्टी के, उनका नाम था महाराजा अवंती वर्मन, जिसको भी मैंने हाईलाइट किया और अंडरलाइन किया, it means this is important, और आपको इसको नोट डाउन कर लेना है। It was ही, ये वही थे जिन्होंने KASHMIR को पॉलिटिकल और उनके इकोनॉमिक डिसऑर्डर, मतलब कि KASHMIR बहुत ज़्यादा उस time पे इकोनॉमिकली डिसऑर्डरमेंट चल रही थी, उससे इन्होंने निकाला था, जिसकी वजह से जहाँ पे काफ़ी शांति और प्रोग्रेस हुई थी। जो सबसे इम्पोर्टेंट फाउंडेशन थी महाराजा अवंती वर्मन की, वो थी उनकी कैपिटल सिटी अवंतीपुर, जहाँ पे उन्होंने दो टेम्पल्स बनाए थे, हिंदू टेम्पल्स, जिसमें एक था शिवाजी का और दूसरा था विष्णु जी का। जो टेन्योर था अवंती वर्मन का वो कंप्लीट नहीं हो सकता जब हम, जब तक हम उनके एक one of the greatest engineer रहे जो KASHMIR के, उनको मेंशन ना करें, जिनका नाम था सुआ। जिनका क्या नाम था? सुआ। अवंती वर्मन की डेथ कैसी हुई थी? एक मंदिर में हुई थी, डल लेक में। वो कैसी हुई थी? They are suffer, he suffer with a deadly disease, कि वो किसी एक डेडली डिजीज के साथ सफ़र कर रहे थे। जब अवंती वर्मन की डेथ हो गई थी, उनके बाद कौन थ्रोन पे बैठ गए थे, कौन किंग बन गए थे? उनका नाम था शंकर वर्मन। शंकर वर्मन, शंकर वर्मन कौन थे? उनके son, he is the son of Avanti Varman. पर जैसे वो आए, उत्पला डायनेस्टी का डिक्लाइन होना शुरू हो गया था, डिक्लाइन हो गया था। फिर क्या हुआ, नाइन, नाइन फिफ्टी एडी में क्या हुआ, खेम गुप्ता को किंग बना दिया गया, थ्रोन, KASHMIR के थ्रोन पे बिठा दिया गया। जो खेम गुप्ता थे, he is not fully able to ascend to the throne, but फिर भी उनको थ्रोन पे बिठा दिया गया। उनकी शादी हो गई प्रिंसेस दिदा के साथ, जो किसकी डॉटर थी, जो लोहारा एक जगह पड़ती है पुंछ में, वहाँ के रूलर थे, उनकी बेटी थी और ग्रैंड डॉटर थी शाही किंग ऑफ काबुल के, एक शाही किंग थे, उनकी ग्रैंड डॉटर थी। जब उत्पला डायनेस्टी का एक्लिप्स हो गया, यानी ख़त्म हो गई, उसके बाद लोहा, लोहारा डायनेस्टी आ गई KASHMIR में, जिन्होंने KASHMIR पे रूल किया कब तक, टिल थर्टीन नाइन्टी नाइन, इसको थर्टीन नाइन्टी नाइन कर लीजिए, ये थर्टीन थर्टी नाइन नहीं है, इसको थर्टीन नाइन्टी नाइन कर लीजिएगा। इन नाइन एटी एडी में क्या हुआ, जो प्रिंसेस दिद्दा थी उन after the death of his husband उनको क्या किया गया, उनको थ्रोन पे बिठा दिया गया। उनसे पहले सिर्फ दो ही लेडीज थी जिन्होंने KASHMIR पे रूल किया था, जिनका क्या नाम था, जशोबती एंड सुगंधा। इसको भी मैंने मार्क किया हुआ, आप इसको भी नोट, नोट डाउन कर लीजिएगा। इस पे क्वेश्चन आ सकता है कि which two women, which two women rulers had had ruled KASHMIR, इस पे भी आपको आ सकता है क्वेश्चन। जो प्रिंसेस दिद्दा थी उनकी डेथ हुई थी 1003 एडी में, और उसके बाद क्या हुआ, जो उनकी डेथ के बाद जो थ्रोन था वो खाली पड़ गया था, जिसको उनकी फैमिली को सौंप दिया गया था। जैसे ही प्रिंसेस दिद्दा के जो चाइल्ड थे उनको दिया जाना था, लेकिन उनकी चाइल्ड की जो डेथ थी वो यंग की एज में ही हो गई थी, जिसकी वजह से जो क्रोन किसको चला गया, ये चला गया जो प्रिंसेस दिद्दा के ब्रदर थे उदयराज, उनके बेटे संग्राम राज को। उदयराज कौन थे, जो रूलर थे लोहारा के। ओके गॉट इट, लोहारा के उनके बेटे संग्राम राज को ये थ्रोन चला गया था। उसके बाद क्या हुआ, जैसे दिद्दा की डेथ हुई, जब संग्राम राज के बाद ये थ्रोन पहुंचा, उसके बाद यहाँ पे कौन सी डायनेस्टी आ गई, लोहारा डायनेस्टी यहाँ पे आ गई। लोहारा डायनेस्टी को किसने फ़ोन किया था, संग्राम राज ने फ़ोन किया था। किसकी डेथ के बाद, प्रिंसेस या क्वीन दिद्दा की डेथ के बाद। और इन्होंने ऑलमोस्ट एक सेंचुरी से ज़्यादा तक यहाँ पे रूल किया था, कि जब तक हिंदुओं का रूल था KASHMIR पे टिल 1399 एडी। वो प्रीवियस स्लाइड में 1339 है, उसको 1399 कर लीजिएगा। From 1089 to 1101 AD King Harsha rule KASHMIR. This is also important कि जब 1089 टू 1101 तक किसने रूल किया था यहाँ पे, हर्षा। हर्षा एक राजा थे, उन्होंने यहाँ पे रूल किया था। हर्षा और उनके बेटे जो थे भोजा, उन दोनों को मार दिया गया था और उसके बाद थ्रोन को किसको पास कर दिया गया था, दो प्रिंसेस होती थी यूकेला एंड सुकेला, सुकाला, उनको पास कर दिया गया था। किसकी डेथ के बाद, king Harsha and, and his son Bhoja. उसके बाद कौन आए यहाँ पे, उसके बाद आए Jai Simha, the last great ruler, जिनको हम किस नाम से, किनके कैटेगरी में कौन किया जाता था, उनको कौन किया जाता है, लास्ट ग्रेट हिंदू रूलर, जिन्होंने KASHMIR पे रूल किया, वाज रूलिंग द स्टेट, जिन्होंने KASHMIR पे रूल किया था, जो स्टेट को रूल किया था। Jai Simha was the last great ruler of a Hindu times, जिन्होंने यहाँ पे रूल किया था। और उन्हीं के टेन्योर में कल्हाना जी ने राजा तरंगिणी लिखी थी इन 1149 टू 1150। ओके, दिस इज इम्पोर्टेंट कि किसके टेन्योर में कल्हाना ने राजा तरंगिणी लिखी थी।
ये भी क्वेश्चन आ सकता है, तो इसका आंसर आएगा जय सिम्हा। जो जय सिम्हा था उन्होंने रूल किया था 1128 टू 1155 एडी तक। This is also important. जो जय सिम्हा थे उनके अर्ली डेज जो थे वो बहुत ही क्रिटिकल थे, वो अच्छे नहीं थे। वहाँ पे जहाँ पे बहुत ज़्यादा सिविल वार्स और पॉलिटिकली रिलेशन अच्छे नहीं थे, जिसकी वजह से बहुत ज़्यादा सिचुएशन जो थी वो क्रिटिकल थी। फिर भी जो जय सिम्हा थे इन्होंने बहुत अच्छे से इस सिचुएशन को हैंडल किया और बहुत अच्छे से यहाँ पे फर्मली रूल किया। टिल फॉर 27 ईयर्स तक यहाँ पे उन्होंने बहुत अच्छे से यहाँ पे रूल किया। ड्यूरिंग हिज टेन्योर उन्होंने बहुत ज़्यादा यहाँ से मंदिर को, ओल्ड मोनूमेंट्स को और श्राइन्स को यहाँ पे उन्होंने बनाया, रिपेयर किया बहुत ज़्यादा। ड्यूरिंग हिज टेन्योर जो यहाँ के लोग थे उनको बहुत ज़्यादा सेफ फील होता था, वो रिलैक्स रहते थे after a long period of time. जो लास्ट रूलर थे लोहारा डायनेस्टी के वो कौन हुए? वो हुए वनिता देवा। वनिता देवा जो कब उनकी डेथ कब हुई थी? इन ए डी 1171 में। आफ्टर द लोहारा डायनेस्टी यहाँ पे किसका रूल हुआ? देवा डायनेस्टी का। वो भी हिंदूज ही थे। जैसे मैंने आपको बताया कि हिंदू रूलर ने 1399 तक यहाँ पे रूल किया है। उसके बाद आगे देवा डायनेस्टी। देवा डायनेस्टी ने KASHMIR में रूल किया था फ्रॉम 1171 एडी टू 1371 एडी तक। उनमें जो सबसे इम्पोर्टेंट रूलर रहे वो थे संग्राम देव और सहदेव। जब सहदेव का टेन्योर चल रहा था, जब उनका शासन चल रहा था, उस, उसके शासन में क्या हुआ, KASHMIR पे किस तरतर चीफ दलूचा ने अटैक कर दिया। कहाँ से थे वो? वो थे सेंट्रल एशिया से। इसी के साथ यहीं पे आज का हम मिडिवल हिस्ट्री को, आज के टॉपिक को ख़त्म करेंगे और नेक्स्ट टॉपिक में यहीं से हम कंटिन्यू करेंगे। चलिए देखते हैं कि आज के टॉपिक में मैंने कुछ आपके लिए क्वेश्चन बनाए हैं। चलो लेट्स सी। पहला क्वेश्चन है मिडिवल हिस्ट्री में कि उत्पला डायनेस्टी को किसने फ़ोन किया था। जैसे कि आपसे मैं आपको बताया कि उत्पला डायनेस्टी को किसने फ़ोन किया था, महाराजा अवंती वर्मन ने। महाराजा अवंती वर्मन जी ने उत्पला डायनेस्टी को फ़ोन किया था KASHMIR में। Which is the most important foundation of king Avanti Varman, कि जो अवंती वर्मन जी की मोस्ट इंपॉर्टेंट फाउंडेशन कौन सी थी, और वो थी अवंतीपुर, उनकी कैपिटल सिटी। कौन सी थी? कैपिटल सिटी, जिसका नाम था Avantipur. Who was succeeded by king Avanti Varman after the death of Avanti Varman? किसको थ्रोन पे बिठा दिया गया था? His son Shankar Varman. His son Shankar Varman को थ्रोन पे बिठा दिया गया था। Who founded Lohara dynasty in Kashmir? जैसे मैंने आपको बताया कि जब क्वीन दीदा की डेथ हो गई थी उसके बाद थ्रोन किसको दे दिया गया था? संग्राम राज को। तो संग्राम राज ने लोहारा डायनेस्टी को KASHMIR में फोन किया। संग्राम राज कौन थे? जो क्वीन दीदा के जो ब्रदर थे उदयराज, उनके बेटे थे। चलिए यही थे आज के टॉपिक से रिलेटेड क्वेश्चन।
जो भी ऐसे किया, जब मैंने लेक्चर स्टार्ट किया था, उससे लेक्चर स्टार्ट करने से पहले मैंने आपसे कुछ क्वेश्चंस पूछे थे और आपने उनके कुछ आंसर भी किए थे कमेंट बॉक्स में। चलिए अब आप उनके आंसर्स देख लीजिएगा, आप चेक कर लीजिए कि आपके कितने आंसर सही हैं और कितने गलत हैं। सो लेट्स सी। फर्स्ट क्वेश्चन का आंसर था ट्वेल्थ सेंचुरी। देखिए मैच कर लीजिए किस किस स्टूडेंट का ये आंसर सही है। उसके नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर था संस्कृत, कि बुक राजा तरंगिणी को संस्कृत लैंग्वेज में लिखा गया है। ये भी देख लीजिए किस किस का सही है। उसके नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर था कश्यप मर, कश्यप मर, और इसका आंसर कश्यप पूरा भी हो सकता था, पहले कश्यप पूरा भी बोला जाता है, लेकिन जनरली क्वेश्चन में कश्यप मर ही पूछते हैं। उसके नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर था the great Mauryan emperor Ashoka. उसके नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर था कनिष्क, कि कुषाण एम्परर को Kashmir में किसने लेके आए थे? कनिष्क ने, कनिष्क लेके आए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर था कि थर्ड ग्रेट बुद्धिस्ट काउंसिल कहाँ पे हुई थी? ये हुई थी कुंडलवन में, जो नियर शालीमार गार्डन के पास पड़ता है। Who founded the Karkota dynasty, कि करकोटा डायनेस्टी को किसने फाउंड किया था? ये किया था दुर्लभ वर्धन ने। नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर है कि करकोटा डायनेस्टी का सबसे बड़ा रूलर कौन हुआ, जिसको Kashmir का भी सबसे बड़ा रूलर कहा जाता था, उनका नाम था ललित आदित्य मुक्ता पीड़। खीर भवानी की जो सेक्रेड श्राइन है वो किसने बनाई थी? ललित आदित्य मुक्तापीड़ ने। ये एट्थ और नाइन्थ क्वेश्चन का आंसर सेम ही है। Last question, when did Karkota dynasty ended? ये एंडेड हुई थी अराउंड 855 टू 856 एडी में। आई होप कि आप सबको आपके आंसर्स मिल चुकी हों। आप चेक कर लीजिए कि इसके 10 में से कितने आंसर सही हैं और आपको उसी हिसाब से मार्क्स दे दीजिए। या जिसके सेवन या सेवन से ज़्यादा मार्क्स बन रहे हैं, इट मीन्स कि वो अच्छी, अच्छे से प्रिपरेशन कर रहा है, और जिनके थोड़े कम बन रहे हैं उनको डिमोरलाइज होने की ज़रूरत नहीं है, उनको बस थोड़ा सा बकल अप करना है। ओके, थैंक यू गाइस। इसी के साथ हम आज की वीडियोस एंड करते हैं। आई होप कि आपको ये वीडियो अच्छी लगी। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ इसको लाइक कीजिएगा और शेयर कीजिएगा। और अगर कोई आप चाहते हो कि मैं आपसे और भी ज़्यादा आपसे क्वेश्चन पूछूं कि, तो आप मेरे को कमेंट बॉक्स में ये भी बता सकते हैं।